आप लोगों के लिए एक इम्पोर्टेंट न्यूज़ है। आप लोगों का IBPS का जो कैलेंडर है 2022-23 के लिए वो रिलीज हो चुका है, ठीक है। और आप लोगों का एक कॉमन डाउट हो रहा है nracet के बारे में, ठीक है। तो मैं इसे यहाँ पर क्लियर कर दूंगा इस वीडियो में, ठीक है। तो आप लोगों को कोई डाउट नहीं रहेगा फिर। तो चलिए पहले तो डेट्स देख लेते हैं, क्या क्या एग्जाम का डेट्स दिया हुआ है। अगर बात करें आरआरबी का office assistant and officer scale one का, तो इसका जो प्रीलिम्स का एग्जाम का डेट्स दिया हुआ है वो सात अगस्त 2022 से लेकर 21 अगस्त 2022 तक होगा, ठीक है, प्रीलिम्स का जो एग्ज़ाम है। और यहाँ पर जो ऑफिसर स्केल टू और थ्री का एग्ज़ाम है जो कि सिंगल एग्ज़ाम एग्जामिनेशन होता है, ठीक है, तो ये दिया हुआ चौबीस नौ दो हज़ार बाईस में होगा, ठीक है। और ऑफिसर स्केल वन का जो मेंस का एग्ज़ाम है, ठीक है, वो आप लोगों का चौबीस नौ दो हज़ार बाईस को होगा, ठीक है। और ऑफिस असिस्टेंट मेंस का जो एग्ज़ाम है वो आप लोगों का एक अक्टूबर 2022 को होगा, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं क्लर्क, IBPS क्लर्क और IBPS पीओ का एग्ज़ाम को का डेट देखते हैं, ठीक है। तो क्लर्क का जो एग्ज़ाम का डेट्स यहाँ पर दिया हुआ है 28 अगस्त से लेकर 4 सितंबर के बीच होगा, ठीक है, क्लर्क का एग्ज़ाम। और क्लर्क मेंस का जो एग्ज़ाम है वो आप लोगों का 8 अक्टूबर में मेंशन करा गया है, ठीक है, यहाँ पर। और पीओ का जो एग्ज़ाम है IBPS पीओ का, वो आप लोगों का 15 अक्टूबर से लेकर 22 अक्टूबर के बीच होगा, ठीक है। और इसका जो मेंस का एग्ज़ाम का डेट्स दिया हुआ है IBPS पीओ का, वो आप लोगों का 26 नवंबर को दिया गया है, ठीक है। और स्पेशलिस्ट ऑफिसर का जो एग्ज़ाम का डेट है वो आप लोगों का प्रीलिम्स का, वो आप लोगों का 24 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर के बीच होगा, ठीक है। और स्पेशलिस्ट ऑफिसर का मेंस का जो एग्ज़ाम है वो 29 जनवरी 2023 को होगा। तो ये वाला जो पॉइंट है ये क्या बोलना चाह रहा है, ठीक है, तो चलिए इसको मैं आप लोगों को साथ शेयर कर देता हूँ, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है ना, ये मेंशन करा है subject to not holding of CET by NRA for group B post. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर देखो बीच में 2022 में अगर nracet आता है, ठीक है, तो इसके अंदर जो क्लर्क वाला पोस्ट है ना, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ऑफिस असिस्टेंट में स्टार का मार्क दिया गया है, ठीक है, स्टार मार्क करा गया और यहाँ पर IBPS क्लर्क में भी स्टार का मार्क करा गया है, ठीक है। तो क्लर्क का जो एग्जाम होगा ना वो nracet के अंदर होगा, ठीक है। लेकिन पीओ का जो एग्जाम होगा ना, पीओ का, वो nracet के अंदर नहीं होगा। nracet अगर आता भी है तो भी वो nracet के अंदर नहीं आएगा, ठीक है। तो यही ये कहना चाह रहा है, ठीक है। लेकिन देखो nracet 2022 में आने का ना के बराबर चांस है, ठीक है। लेकिन अगर आ जाता है तो क्लर्क वाला जो एग्ज़ाम है वो nracet के अंदर होगा, ठीक है।
तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों का ये भी डाउट क्लियर हो चुका है, ठीक है। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर देना और साथ ही साथ कमेंट भी कर देना। और अगर आप लोग एक प्रॉपर स्टडी प्लान चाहते हो ये सभी अपकमिंग एग्जाम्स के लिए, तो आप लोग इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में एक कमेंट जरूर करना, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.